ओम सिरी गनेशाय नमदोस्तू एश्प्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तू आज कीस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीन दिसंबर रवीवार के रासी फलक के बारे में कीह दिन करक रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किनकिन चीजों से इनको फाइदा होगा किनकिन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनी सर्वियापार कैस स्वास्त की महत्पपोन जानकारी हम आपको देंगे और इसे वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चड़ी दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा करकराशी वालों के लिए रवीव अच्छी बन रही है संतान पक्षशे संतुष्टी आज आपको प्राप्त हो सकती है समय के नुशार संतान का शयोग भी आज आपको प्राप्त हो सकता है संतान के कुरिया कलापो तथा घर परिवार की आवश्यक्ताओं पर आज आप घरे उतरने का प्रियास करें दोस्तों आपके संचार कोशल और संबंदों में विस्तार होगा और आप प्रकरती और जीवन से आज बहुत कुछ सीखेंगे दोस्तो आज आपके कुछ नए दोस्त भी बनेंगे आप भविश्य हितू अनेको योजनाएं आज बनाएंगे जिसमें आपको सफलता प्राप्त होगी और लंबे समय से अठकी हुई आपकी अनेको एक्छाओं की आज पूर्ती होगी जैदोस्तो साति सात आज आज आपके लिए दूर की यात्राएं भी होंगी जो आपके लिए अती लाबकारी सिद्ध होंगी और उनके दोरा आपको अच्छा धनलाब भी होगा और साति सात आप आपके मान सम्मान में भी वरद्धी होगी मल्टी लेशनल कमपनियों में कार्रे करने वाले लोगों के लिए आज का समय बहुती अच्छा रहेगा आपकी अनेक महत्वकांचाओं के आज पूर्ण होने की संभावना हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों पूजा करने के साथ साथ अपने आप पर भरोसा जादा करें दोस्तों राजनीतिक लाब प्राप्ति के भी दरश्टी से इस्थितियां आज काफी आपके लिए अनुकूल हैं साथ ही साथ संतान के प्रती आपका वहवार काफी अच्छा रहेगा और संतान की प्रगर्ती से आप काफी संतुष्ट होंगे विध्यारतियों को उनके प्रणाओं में आज सफलता प्राप्त होगी और उन्होंने जिस दिन के लिए महनत की थी वह महनत कामियाब हो जाएगी साथी साथ आप अपने ग्यान को बढ़ाने और लोगों से अपने विचार बाटने में भी रखते हुए सामानने से अधिक विचार सील होंगे परीजनों से मदद पाने की आपकी इक्षा आपको सयोग पाने के लिए प्रेरित करेगी दोस्तों मित्र भाई बंदू इत्यादी के साथ भैतर संबंद हो सकते हैं जिससे कामकाज के साथ साथ घर परिवार में भी एक द बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता हैं दोस्तों किसी भी प्रकार के वित्ते निवेश के लिए आज बहुती सोच समझ कर आगे बढ़ें यदि इस छेत्र के जानकार या विसे सग्यों से सुजाव और सला लेकर ही कोई कारे करेंगे तो आपके लि अत्र में थोड़ा ध्यान देनी के आवश सकता है क्योंकि आपके विरुद आज कोई सडियंत्र हो सकता है अत्वा कोई आपके विरुद कोई चाल चल सकता है जिसके कारण आपको मान हनी उठानी पड़ सकती है अपना कारे आप पूरी इमयंदारी से करें किसी को भी ऐसा म करें तो कि यदि आप ऐसा करते हैं तो वह आपके भरोसे का नाजाई ये फायदा भी उठा सकते हैं और आपको चोरी चुपे नुकसान पहुचाने का भी प्रियास कर सकते हैं जिसके कारण ऑफिस में आपकी छवी को नुकसान उठाना पड़ सकता है सावधान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तो आपका जीवन साथी आपको आपके प्रतेक कारे में समर्थ हंदेगा और समय आने पर आपकी साहता भी अवश्य करेगा इसके परिणाम से रूप आपका वहवाईक जीवन काफी आपको प्राप्त होगा इसलिए जीवन साथी के साथ मदूर संबंद बनाए रखना आपके लिए भैतर हो सकता है दोस्तो साथी साथ आपको यह बात का विद्यान रखना चाहिए कि प्यार और रिष्टे अपने पन इसने और प्यार से चलते हैं इसलिए किसी भी रिष्ट दोस्तो इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवेशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुती सुव फलदाई रहेगा वैपार धंदा आज अच्छा चलेगा और आर्थिक इस्तिती योग बन रहे हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा जी हां दोस्तो आपको अपने कारों से आज अच्छा लाब भी होगा और आपके केरियर में आपकी इस्तिती काफी मजबूत होगी यदि आप किसी मित्र के साथ कोई वैपार कर रहे हैं तो इस दोरान आपको होती अच्छा है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला हैं दोस्तो घर में कैए गिरहों की यूती आपके स्वास्थ को प्रभावित कर सकती हैं इसलिए एक नियमित और अच्छी दिंचरिया का आप पालन करें इसके लिए आप अपने खान पान क्या है दोस्तों आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद तामे के लोटे में जल लें उसमें आप थोड़े अक्षत कुमकुम गुड और फूल डाल कर भगवान शुरदेव को अर्द दें और साथी साथ जल चड़ाते समय आप मनीमन भगवान शुरदेव के मंत से ही भगवान शुरदेव बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों का अंत करेंगे और आपको जल्द ही सुग फलो की प्राप्ति होंगी और आपके समस्त कर रहें भगव भगवान शुरदेव के आसिरवाद से बहुत यासानी से बनने लगेंगे दोस्तों भगवान शुरदेव का आसिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै शुरदेव अवस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद